हेलो, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, जय आर्ट क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको 20वीं शताब्दी कला 20वीं शताब्दी की जो कला है, घनवाद, अभिव्यंजनावाद, अतियथार्थवाद, दादावाद तथा फाववाद से संबंधित महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नोत्तर का ये पहला वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव तक बताऊंगा। तो आइए दोस्तों, हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। घनवादी कला आकृतियों को किस रूप में देखते थे? वर्ग के रूप में, त्रिकोणात्मक और वर्ग के रूप में, गोले और त्रिभुज के रूप में, घन और शंकु के रूप में। तो इसका राइट आंसर है घ, घन और शंकु के रूप में देखते थे। क्वेश्चन नंबर टू, घनवाद में कितने आयाम होते हैं? एक, दो, तीन, अनेक। इसका राइट आंसर है ग, तीन आयाम होते हैं। ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है एग्जामों में। क्वेश्चन नंबर थ्री, अमूर्त कला का प्रथम घोषणा पत्र किस वर्ष में प्रस्तुत किया गया? 1912 ईस्वी, 1910 ईस्वी, 1914 ईस्वी, 1916 ईस्वी। इसका राइट आंसर है ख, 1910 ईस्वी। परिप्रेक्ष्य की दृष्टि से हमें घन में कितने पक्ष दिखाई पड़ते हैं? छह, तीन, चार, दो। इसका राइट आंसर है ख, तीन। क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन से दो कलाकारों ने ज्यामितीय चलन, चमकदार रंगों एवं तकनीक का समावेश अपने चित्रों में किया था? पॉल सेजा एवं विंसेंट वान गॉग, पिकासो एवं ब्राक, माने एवं एडगर डेगा, वान आइक बंधु। इसका राइट आंसर है ख, पिकासो एवं ब्राक ने। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पिकासो किसके समय पैदा हुआ था? फाविज्म, रेनेसा, घन चित्रण शैली, आभास चित्रण। इसका राइट आंसर है घ, आभास चित्रण के समय पिकासो का जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर सेवन, ब्राक और पिकासो ने किस ब्राक और पिकासो ने जिस शैली को जन्म दिया उसे किस नाम से पुकारा जाता है? फंतासी, अति यथार्थवाद, घनवाद, प्रभाववाद। इसका राइट आंसर है ग, घनवाद। क्वेश्चन नंबर एट, मुर्गा किस कलाकार की मूर्ति है? दोस्तों यहाँ पे स्कल्पचर है, ये मुर्गा जो है स्कल्पचर है। Van Gogh, M F Husain, Cezanne, Picasso. इसका राइट आंसर है घ, पिकासो। ये काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जामों में पूछा गया। क्वेश्चन नंबर नाइन, अविघ्नन सुंदरियां चित्र किसने चित्रित किया? मोदिग्लियानी ने, पिकासो ने, लोत्रेक ने, जुआ जुआ ग्रीस ने। इसका राइट आंसर है ख, पिकासो ने। घनवाद का प्रथम चित्र किसका था? Edvard Munch, George Rouault, Pablo Picasso, Matisse. इसका राइट आंसर है ग, पाब्लो पिकासो।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, घनवाद का जन्म वर्ष है 1925, 1907, 1909 ईस्वी, 1911 ईस्वी। इसका राइट आंसर है ख, 1907 ईस्वी में अविग्न की स्त्रियाँ नामक पेंटिंग से घनवाद की शुरुआत हुई है और 1925 में घनवाद समाप्त होता है तीन नर्तक पेंटिंग के साथ। पाब्लो पिकासो किस वाद से संबंधित है? प्रभाववाद, अव्यंजनावाद, घनवाद, दादावाद। इसका राइट आंसर है ग, घनवाद से संबंधित है, क्यूबिज्म आंदोलन से संबंधित है। घनवाद के प्रवर्तक कौन थे? सेजा एवं वान गॉग, पिकासो एवं ब्राक, राफेल एवं रेनवार, टिंटोरेट्टो एवं कैराविजियो। इसका राइट आंसर है ख, पिकासो एवं ब्राक। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तीन संगीतज्ञ किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है? Picasso, Nandlal Bose, Michael Angelo, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है का, पिकासो। पिकासो ने आधुनिक कला की प्रेरणा ली अफ्रीकी मुखौटों से, गुफा चित्रों से, भित्ति चित्रों से, शास्त्रीय कला से। इसका राइट आंसर है का, उन्होंने अफ्रीकी मुखौटों से प्रेरणा ली थी। लेस डेमायसेलेज निम्न में से किसका चित्र है? Cezanne, Rodin, Pablo Picasso, Gaston. इसका राइट आंसर है ग, पाब्लो पिकासो। बहुत इंपॉर्टेंट पेंटिंग है ये, अक्सर एग्जामों में पूछा जाता है। नीली एवं गुलाबी अवधि किसकी कही जाती है? Gustav Klimt, Edvard Munch, Henri Rousseau, Pablo Picasso. इसका राइट आंसर है घ, पाब्लो पिकासो। सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्र शांति किसके द्वारा बनाया गया है? Picasso, Salvador Dali, F N Souza, Van Gogh. इसका राइट आंसर है क, पाब्लो पिकासो द्वारा ये बनाया गया, जो कि बहुत ही फेमस है। क्वेश्चन नंबर 19, पिकासो की मृत्यु किस शताब्दी में हुई थी? बीसवीं, उन्नीसवीं, अठारहवीं, सत्रहवीं। इसका राइट आंसर है का, बीसवीं शताब्दी में इनकी मृत्यु हो गई पिकासो की। कलाकार पाब्लो पिकासो किस शैली के लिए प्रख्यात हैं? यथार्थवादी, अमूर्तन, लोककला, रहस्यवादी। इसका राइट आंसर है ख, अमूर्तन कला के लिए पिकासो जाने जाते हैं, जो कि काफी इंपॉर्टेंट बीसवीं सदी के कलाकार रहे हैं। अपने पिंक पीरियड के लिए कौन प्रसिद्ध है? गोंगवा, वान गॉग, सेजान, पिकासो। इसका राइट आंसर है घ, पिकासो फेमस है। क्वेश्चन नंबर 22, पिकासो का जन्म कहाँ हुआ था? Spain, Paris, Holland, Italy. इसका राइट आंसर है क, स्पेन में। 1881 में पाब्लो पिकासो का जन्म स्पेन में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 23, पिकासो का विश्वविख्यात चित्र ग्वेर्निका किस शैली का है? अति यथार्थवादी, घनवादी, अव्यंजनावादी, तीनों। इसका राइट आंसर है घ, तीनों से संबंधित। अति यथार्थवादी, घनवादी, अव्यंजनावादी, ये तीनों से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 24, प्रसिद्ध चित्र ग्वेर्निका के चित्रकार हैं Braque, Picasso, Raphael, Michelangelo. इसका राइट आंसर है ख, पाब्लो पिकासो। बहुत ही फेमस पेंटिंग है, विश्व प्रसिद्ध पेंटिंग है, इसी के लिए पिकासो जाने जाते हैं और यही पेंटिंग अक्सर पूछा जाता है। Question number 25, Picasso का प्रसिद्ध चित्र है last supper, Minotauromachia, sunflower, birth of Venus. इसका राइट आंसर है ख, मिनोतोरमाशिया, ये इनका प्रसिद्ध चित्र है। तो दोस्तों इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर 25 तक बताया है पहले वीडियो में। इसके बाद के क्वेश्चन दो, दोस्तों मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों इसी प्रकार से विजुअल आर्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोग के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।